दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, शादी को लेकर आप सभी थोड़े चिंतित ज़रूर होते होंगे। खासकर लड़के इतने कंफ्यूज होते हैं कि आप पूछिए मत। वो सोचते हैं जिससे हमारी शादी होगी, वो लड़की कैसी होगी, क्या उसके साथ जीवन अच्छे से बीतेगा या कोई समस्या आएगी। दोस्तों, इस तरह की कई सारी बातें हैं जो विवाह के समय हमारी चिंता को बढ़ा देती हैं। वहीं दोस्तों, शास्त्रों में भी कहा गया है कि योग्य इंसान से ही शादी करना चाहिए, नहीं तो जीवन भर कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, ऐसे में लोगों की टेंशन बढ़ जाती है कि कैसे जानें कि जिससे हमारी शादी हो रही है वो हमारे लिए सही है। वैसे दोस्तों, हम इसका जवाब तो नहीं दे सकते, लेकिन Chanakya Niti और शास्त्रों में कुछ बातें बताई गई हैं जिनके अनुसार अगर कोई कन्या ऐसी मिले तो विवाह करने में हमें देरी नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको Chanakya Niti के अनुसार विवाह के लिए योग्य कन्या में कौन-कौन सी खास बातें होनी चाहिए वो बताने जा रहे हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अच्छी तरह से समझना। ये जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि विवाह के लिए योग्य कन्या में कौन-कौन सी वो बातें हैं जो अवश्य होना चाहिए। आइए जानते हैं। दोस्तों, नंबर एक, यदि कोई स्त्री कामकाजी नहीं है लेकिन उसे घर परिवार और समाज की जानकारी रहती है तो ये एक अच्छी बात है। ऐसी स्त्रियां जागरूक रहती हैं और परिवार का मान बढ़ाती हैं। दोस्तों, नंबर दो, विवाह के लिए स्त्री में एक गुण अवश्य होना चाहिए। वो सभी को उचित मान सम्मान देती हो, अपने से ऊंचे और नीचे दोनों तरह के लोगों को सम्मान देती हो। ऐसी कन्या से आप विवाह अवश्य करें। दोस्तों, नंबर तीन, जो स्त्री संस्कृति और परंपराओं का पालन करती हो वह विवाह के लिए श्रेष्ठ रहती है। ऐसे पति पत्नी के लिए सौभाग्यशाली होती है। पूजा पाठ से देवी देवताओं की कृपा प्राप्त करती है, जिससे घर में समृद्धि आती है।
दोस्तों, नंबर चार, जिस स्त्री में बचत करने का गुण होता है, वह परिवार के लिए बहुत शुभ रहती है। परिवार को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। दोस्तों, ऐसी स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। दोस्तों, नंबर पांच, जिस स्त्री की आवाज मीठी हो, जिसके बोलने से सुख अनुभव होता हो, वह विवाह के लिए श्रेष्ठ रहती है। दोस्तों, जो स्त्री अच्छी सलाहकार हो, बुरे समय में धैर्य बनाए रखे और सही सलाह दे, उससे विवाह करने में पुरुष की भलाई रहती है। दोस्तों, नंबर छह, जो स्त्री अपने भाई बहनों और सभी रिश्तेदारों के साथ अच्छा व्यवहार रखती है, सभी का ध्यान रखती है और रिश्तों को लेकर सुरक्षात्मक भाव रखती है, वह विवाह के लिए उत्तम होती है। और दोस्तों, नंबर सात, जो स्त्री अपनी मर्यादाओं में रहती है और घर परिवार का मान सम्मान बरकरार रखती है, वह स्त्री श्रेष्ठ होती है। और दोस्तों, नंबर आठ, श्रेष्ठ स्त्री वही है जिसमें अहम का भाव नहीं होता है, यानी जिसमें गुरूर घमंड नहीं होता है। जो स्त्री खुद से ज्यादा दूसरों के सुख को महत्व देती है, वह परिवार को हमेशा सुख देती है। और दोस्तों, नंबर नौ, जो स्त्री बुरी से बुरी परिस्थितियों में भी परिवार का साथ नहीं छोड़ती और मजबूती के साथ सभी रिश्तों को निभाती है, वह विवाह के लिए बहुत ही शुभ रहती है। तो दोस्तों, इस तरह की लड़कियां विवाह के लिए योग्य होती हैं। अगर आप भी शादी करने जा रहे हैं तो ये खास बातें आपके बहुत काम आने वाली हैं। इसलिए ध्यान रखिए कि जब भी इस तरह की कोई लड़की मिले तो आपको फौरन शादी कर लेनी चाहिए, उसमें ही आपकी भलाई है। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.